नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी लोगों का RAS बाबा पर। जैसा कि आप लोगों को पता है कि अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड ने हाल ही में कैलेंडर जारी किया है और कैलेंडर को देखकर बहुत सारे विद्यार्थियों की आंखें जो है वो चकरा गई। बोला यार ये जो एग्जाम है पशु परिचर का, वाकई में क्या इतना बड़ा एग्जाम है कि इसको दिसंबर में कर दिया गया है? पहले जून में होना था, फिर सितंबर में किया गया, अब जो है दिसंबर में कर दिया गया है। देखिए अभी हाल ही के अंदर ऐसा ही में बहुत सारे लोग जो है पकड़े गए हैं। बहुत सारी वैकेंसीज है जिसमें इन्होंने कहा है कि हमने बहुत सारे घपले किए हैं। क्या एक विद्यार्थी वाकई में आज मजबूर हो चुका है ऐसे कारनामे करने के लिए? ये सोचने का विषय है। अगर हर साल वैकेंसी आए तो उस विद्यार्थी को गलत कदम उठाने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। सरकार खुद मजबूर करती है, ये मजबूरी का कारण है। आप सोचिए कि एक वैकेंसी अब एक साल तक आगे खिंच गई है, 2024 पूरा निकल जाएगा और जितनी भी बाकी बची हुई भर्तियां हैं वो सीईटी के अंदर है। तो जिन्होंने सीईटी का एग्जाम नहीं दिया वो तो इस साल जो है वो आराम से बोरिया बिस्तर बांधकर सो सकता है, उसको कोई आवश्यकता नहीं है पढ़ने की। और जिसने सीईटी का एग्जाम दिया है उनमें से बहुत कम लोग जो हैं वो सीईटी को क्वालिफाई कर पा रहे हैं। चलिए एक बार कैलेंडर को हम लोग देख लेते हैं कि सरकार की कारनामे क्या है, है ना, और सरकार को वोट देना किस तरीके से नुकसानदायक हो रहा है किसी भी सरकार को। चलो ओके, देखिए अब सबसे पहले हम लोग देखेंगे पशु परिचर के बारे में ही कि पशु परिचर का एग्जाम जो सबसे पहले जून में होना था, फिर सितंबर में किया गया और अब जो है उसका एग्जाम करवा दिया गया है दिसंबर के अंदर। तो यहां पर देखिए कि जो एग्जाम पहले सितंबर में होना था, सितंबर में होना था पशु परिचर का, उसकी जगह पर ये जो डेट है सितंबर की, ये वाली डेट 21, 22, 23, 24, ये अलॉट कर दी गई है सीईटी को, सीईटी ग्रेजुएशन को। तो सीईटी ग्रेजुएशन का एग्जाम जो है वो 21, 22, 23 सितंबर को होने वाला है और पशु परिचर का जो एग्जाम है वो अब आगे बढ़ चुका है और वो हो चुका है आगे बढ़कर पशु परिचर भर्ती। यहां पर आप लोग देखिए, यहां पर 15, 16, 17, 18 रविवार से बुधवार दिसंबर नॉन सीईटी के तहत है और ये रही पशु परिचर की भर्ती, मतलब एक साल पूरा निकलेगा। ठीक है, मतलब रसगुल्ला ऐसा खिला दिया है, ऐसा दिखा दिया है जिसको खा नहीं पाएंगे, केवल देख पाएंगे। ठीक है, तो वाकई में राजस्थान की जो स्थिति है उसमें विद्यार्थी को बहुत हद तक मजबूर कर दिया है इन सरकारों ने। खुद की सरकार को बचाए रखने के लिए ये लोग विद्यार्थी के साथ में खेलते हैं और हम लोग किसके इंतजार में हैं कि सरकार आपको नौकरी देगी। मैंने कई बार विद्यार्थी को यह कहा है कि आप अपने स्किल्स को बहुत इंप्रूव कर लीजिए, लेकिन विद्यार्थी सुनता नहीं है। वो केवल और केवल ये सोचता है कि सरकार ही मुझे जब खाने के लिए देगी तभी मैं खा पाऊंगा। इसीलिए मैं आप लोगों से कहता हूं कि अपने अंदर वो स्किल्स लेके आइए आप लोग, जिससे सरकार के ऊपर डिपेंडेंसी खत्म हो जाए और आप लोग साइड बाय साइड जो है वो अपने स्किल्स को परस्यू करते रहें और तैयारी भी करते रहें। तो ये जो पशु परिचर का एग्जाम है वो अब आगे खिसक चुका है, दिसंबर के अंदर हो चुका है। चलिए एक बार सभी वैकेंसीज को हम लोग देख लेते हैं कि कौन सी एग्जाम जो है वो कब होगी। सबसे पहले इसके अंदर हम लोग लेते हैं वो है महिला पर्यवेक्षक आंगनवाड़ी के अंदर, और ये नॉन सीईटी के तहत है। इसका एग्जाम 22 जून 2024 को लगने वाला है। ये एक नॉन सीईटी का एग्जाम है जो कि लगने वाली है। और कनिष्ठ अनुदेशक जो कि आईटीआई किए हुए होते हैं वो भी नॉन सीईटी के अंदर आता है। जैसे कनिष्ठ अनुदेशक फिटर की नॉन सीईटी के तहत है, 20 जून को लगने वाली है भर्ती। कनिष्ठ अनुदेशक रेफ्रिजरेशन के अंदर नॉन सीईटी के तहत 27 जून को एग्जाम लगने वाला है। कनिष्ठ अनुदेशक इलेक्ट्रीशियन, मतलब कनिष्ठ अनुदेशक के पीछे पड़े हैं आप लोग, पता है कनिष्ठ अनुदेशक के पीछे क्यों पड़े हैं? राजस्थान के अंदर बेरोजगार संघ के जो अध्यक्ष वगैरह जो बने फिरते हैं ना, ये है ना, ये कहते हैं कि मैं इसका अध्यक्ष हूं, मैं इसका बेरोजगारों का मैं जो है वो मसीहा हूं, ये सब जो है ना उनके करामात हैं, ये ये सब उनके करामात हैं। वाकई में अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड या फिर RPSC खुद के द्वारा पुश नहीं है, ये पॉलिटिकली जो है इस चीज को आगे खिसकाने की तरफ कोशिश करते हैं, ठीक है ना। तो ये बेसिकली आधे वादे है ना, जो जिसका नाम आप लोग लेते हैं कि ये बेरोजगार संघ के अध्यक्ष वगैरह है, ये सब उनके करामात हैं, है ना, ठीक है। तो मतलब कॉपियों की जो जांच की जा रही है ना, ये जो पकड़े जा रहे हैं ना, सबसे पहले जो अध्यक्ष बने हुए हैं इनको पहले खंगालो, इनका सब कारनामा आप लोगों को खोल के मिलेगा, ठीक है। चलो, पर्यवेक्षक महिला की अगर बात करें, सीधी भर्ती, ये सीईटी ग्रेजुएशन के तहत है, 13 जुलाई को ये एग्जाम होने वाली है। कनिष्ठ अनुदेशक मैकेनिकल डीजल नॉन सीईटी 27 जुलाई को एग्जाम होने वाली है। छात्रावास अधीक्षक ग्रेड सेकंड सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग, ये सीईटी ग्रेजुएशन के तहत है और 28 जुलाई 2024 को ये एग्जाम होने के लिए जा रही है, ये ग्रेजुएशन के तहत है, ठीक है, सीईटी ग्रेजुएशन के तहत है। छात्रावास अधीक्षक अल्पसंख्यक मामला, ये सीईटी सेकेंडरी लेवल की है और 1 और 2 अगस्त 2024 को एग्जाम होने वाली है। लिपिक ग्रेड यानी कि एलडीसी का जो एग्जाम है ये इसमें सीईटी टेन प्लस टू चाहिए और 11 अगस्त को ये एग्जाम होने जा रहा है। पर्यवेक्षक महिला अधिकारिता ये सीईटी ग्रेजुएशन के तहत है और ये 7 सितंबर 2024 को एग्जाम होने जा रहा है। सबकी डेट जो है आगे किसका दी है, ठीक है। और देखिए आगे, शीघ्र लिपिक यानी कि शॉर्ट हैंड जो है उसकी भर्ती बेसिकली नॉन सीईटी के तहत है और 5 अक्टूबर को एग्जाम होने जा रहा है। फिर सीईटी टेन प्लस टू, CET ten plus two जो है इसका एग्जाम 23, 24, 25, 26 अक्टूबर 2024 को होने जा रहा है। कनिष्ठ अनुदेशक, ठीक है, कनिष्ठ अनुदेशक, कनिष्ठ अनुदेशक के सारे भर्ती जो है वो सब ये लोग ले रहे हैं, है ना। पशु परिचर की भर्ती दिसंबर में चली गई है और फिर उसके बाद देखिए कनिष्ठ अनुदेशक की ये पूरी बौछार जो है वो आ चुकी है। तो बेसिकली बात यह है कि भर्तियां जो है वो आगे हो चुकी हैं और हम लोग ये सोच रहे थे कि ये भर्ती अब जून के अंदर होगी पशु परिचर की, पढ़ाएंगे पढ़ाएंगे अच्छे से, लेकिन सितंबर में हुई थी तो हम लोगों ने एक आश्वासन रख लिया था कि ठीक है कोई बात नहीं है, सितंबर में एग्जाम दे लेंगे, लेकिन अब इसको दिसंबर में कर दिया है।
जनवरी में फॉर्म भरे 2023 में, एक साल बाद भर्ती हो रही है। ये कहां का नियम है भाई? क्या करवाना चाहते हैं आप स्टूडेंट से? उसकी धैर्य की परीक्षा, उसके पेशेंस का परीक्षण जो है वो आप लोग पहले से ही लेना चाहते हैं। यहां पर बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि डिसअपॉइंट हो जाते हैं कि यार आखिरकार वो स्टूडेंट जो कि बाहर रूम लेकर तैयारी कर रहा है उनका क्या होगा। आखिरकार वो इस आस में रहता है कि यार हर साल मैं एग्जाम दूंगा और फिर ये 2024 के अंदर जाकर लास्ट में एग्जाम लगेगा और फिर अगले साल 25 में चले जाएंगे। एज जो है उनकी काफी निकल जाती है। और विद्यार्थी जो है ना वो बड़ा कहता है ज्ञान तो काफी है उसके अंदर, लेकिन उसको प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है। विद्यार्थी अपने आप को साबित करना चाहता है कि देखिए मेरे अंदर कितनी काबिलियत है, लेकिन कोई एग्जाम तो ले लो। विद्यार्थी हर जगह अपने आप को साबित करने को तैयार है, अपनी जो मेंटल एबिलिटी है, इंटेलिजेंसी है, उसको साबित करने को तैयार है, लेकिन साबित करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा है। और ऊपर से ये जो घपले वगैरह हो रहे हैं ये सोने पे सुहागा है। और ये जितने भी ये जो अध्यक्ष बने घूम रहे हैं ना, ये बेसिकली उनका करा धरा है ये। और हमारे जो एजेंसीज हैं, जैसे अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड है या फिर RPSC की बात करें, ये पॉलिटिकल अलाइंड हो चुकी हैं पूरी तरीके से। इनको केवल जो राजनेता हैं वही चलाते हैं। आप लोग सोचते हैं कि यार ये स्वतंत्र संस्था है, ये बिल्कुल गलत बात है, ये है ही नहीं। ये जो है वो दबाव में काम करते हैं, पॉलिटिकली अलाइंड है, जैसा वो कहते हैं वैसा करते हैं और तभी होता है। आज देखिए डोटासरा इतना बड़ा नेता है, उस, उस उसके बेटे के बारे में पता ही है कि यार वो बेसिकली इस तरीके से अंदर जा चुका है, लेकिन कौन आवाज उठाएगा, है ना। आप लोग अब देखिए खुले मंच पर बोलना ही पड़ता है विद्यार्थी के हित के अंदर, हम ही नहीं बोलेंगे फिर बोलेगा कौन। सीईटी का एग्जाम, अब जिन्होंने ग्रेजुएशन का एग्जाम, मान लीजिए सीईटी का एग्जाम नहीं दिया है, अब वो तो 2024 के अंदर कोई एग्जाम दे ही नहीं सकता है। ना उसने 2023 के अंदर कोई एग्जाम दिया, ना 2024 के अंदर कोई एग्जाम दे सकता है। अब वो सीईटी का एग्जाम जब इस समय होगी तब देगा, तो वो भर्तियां 2025 के अंदर आएंगी। क्या गजब का इंटेलिजेंस इन्होंने यूज किया है, है ना। ठीक है, चलिए खैर देखते हैं। लेकिन पशु परिचर जो अभी चल रहा है उसको चलने देते हैं और आगे आप लोगों के लिए बहुत अच्छा जो है वो काम करते रहेंगे। सेशन को जरूर आप लोग शेयर कीजिएगा, चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब आप लोग जरूर कर लीजिएगा। Thank you.